सो गाइज़ ये वाले वीडियो में मैं क्विकली आपको बताऊंगा कि दो ऑप्शंस थे मेरे पास S twenty one and then Edge thirty fusion. तो मैंने एस ट्वेंटी वन क्यों पिक नहीं किया और मैंने फाइव थाउजेंड ज़्यादा दे के एज थर्टी क्यों पिक किया, एज थर्टी फ्यूजन। तो अगर मैं क्विकली पेमेंट पेज पे जाऊँ and then if you see thirty two thousand का मेरे पास अभी ये दिखा रहा है एंड then five percent का एज you know that मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि thirty two thousand and then five percent का मुझे इसमें कैशबैक मिलेगा using Flipkart Axis bank credit card. तो ये मुझे पड़ेगा थर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड का। और मुझे एज थर्टी फ्यूजन मैंने वीडियो में देखा है कि मुझे थर्टी फाइव का पड़ा, तो रफली around forty five hundred to five thousand का डिफरेंस है दोनों फ़ोन्स में। But there is one thing, जो S twenty one F E था उसका प्राइस सबको पता है कि फोर्टी फिफ्टी के अराउंड था जस्ट कुछ टाइम पहले, और इतना सडन प्राइस ड्रॉप तो uh, मैं थोड़ा सा स्केप्टिकल हो जाता हूँ कि is there a problem with the phone कि इतना ज़्यादा प्राइस ड्रॉप दिया, बिकॉज जनरली कुछ ही फ़ोन्स होते हैं जिन पे इतना बड़ा प्राइस ड्रॉप दिया जाता है और वो फ़ोन ऐसे ही होते हैं जिनका स्टॉक बहुत ज़्यादा होता है और वो सेल नहीं होता है। One of the main reason is कि उसमें एक्सिनोस प्रोसेसर है, आप कितना भी बोल रहे हो कि two point nine nine gigahertz और समथिंग जो भी उसका वो है स्पीड, बट देन अगेन जो एक्सिनोस है वो एक्सिनोस ही रहेगा। हीटिंग इश्यूज एक्सिनोस में कभी ख़त्म नहीं होने वाले फॉर द टाइम बीइंग। तो ऊपर से एज थर्टी फ्यूजन जो है उसमें ट्रिपल एट प्लस स्नैपड्रैगन मिला, तो उसका एन टू टू स्कोर भी एट एट लैक्स के ऊपर जाएगा around. And then camera is not very bad, like obviously Samsung का camera is better compare to anything except iPhones, तो यहाँ पे एज है। बट मोटो का जो कैमरा है वो इट्स नॉट लाइक कि वो बिल्कुल ही बेकार है, it's very good, it's very decent. And then main reason मेरा यही था कि मुझे ये डाइजेस्ट नहीं हो रहा था कि इसमें ये मुझे थर्टी थाउजेंड का क्यों पड़ रहा है। और इवन इसके बाद भी इसमें एक्स्ट्रा थ्री थाउजेंड का डिस्काउंट है on exchange, like apart from जो नॉर्मल एक्सचेंज रेट मिलेगा उसके अलावा भी थ्री थाउजेंड का डिस्काउंट एक्स्ट्रा मिल रहा है। तो इतना ज़्यादा मतलब फोर्टी थाउजेंड का forty five to fifty thousand का फ़ोन अगर आपको नियरली हाफ प्राइस पे मिल रहा है तो क्यों मिल रहा है, ये क्वेश्चन भी एक बनता है। और इट्स नॉट लाइक कि वो बहुत पुराना फ़ोन है, अगर आप देखोगे एस ट्वेंटी एफ ई वो भी मतलब वो जाके इस प्राइस में मिल रहा है आपको, तो सिमिलर प्राइस में दोनों फ़ोन्स कैसे मिल सकते हैं जो कि एस ट्वेंटी कितना पुराना फ़ोन है। तो so that's that was my reason.